दुनिया के कई हिस्सों में आज भी कुछ ऐसी झीलें मौजूद हैं जो इंसानों के लिए रहस्य बनी हुई। विज्ञान भी इन्हें लेकर अंधेरे में ही है। कहा जाता है कि इनकी गहराइयों में ऐसा कुछ है जिससे इक्कीसवीं शताब्दी में कदम रखने के बाद भी दुनिया अनजान है। सवाल ये पैदा होता है कि आखिर क्यों ये सारी झीलें रहस्यमयी बनी हुई हैं। वास्तव में ये सारी झीलें इसलिए रहस्यमयी हैं क्योंकि उनमें ऐसे दैत्याकार जीवों को देखा जा चुका है जिनसे हमारी दुनिया बिल्कुल अनजान है। तो चलिए इस वीडियो के माध्यम से आपको बताने की कोशिश करते हैं। lochness झील। पहला मामला तीन युवतियों का है जो lochness झील के पास ही बने एक होटल के सबसे ऊपरी मंजिल पर स्थित कमरे में ठहरी हुई थी। कैटरीना मरे, शैरन बाल्टेन और सेलिना नाम की लड़कियां घूमने के लिए वहां गई हुई थी। चांदनी रात में तीनों सहेलियों ने जो अपनी आंखों से देखा वो यकीन करने वाला नहीं था। पहले तो तीनों को भ्रम हुआ कि lochness झील में कोई नया टापू भरा है, लेकिन कुछ सेकंड्स के बाद तीनों को लगा कि झील की गहराइयों से निकलकर जो बाहर आ रहा था बल्कि एक प्राणवान वस्तु थी। तीनों सहेलियों ने जो देखा था वैसे ही देखने का दावा पहले भी लोग कर चुके थे। lochness झील में देखे जाने वाले विशाल दैत्य जैसे जीव को एक नाम भी दिया जा चुका था, वो था नेसाई। नेसाई नामक रहस्यमयी जीव आज भी पहेली बना हुआ है। इस जीव की खोज में आधुनिक वैज्ञानिक उपकरणों की मदद से कई बार बहुत से अभियान चलाए गए, मगर इससे कुछ हासिल नहीं हुआ। lochness झील स्कॉटलैंड में स्थित है। ये स्कॉटिश हाईलैंड्स में एक बड़ा मीठे पानी का तालाब है जो कि लगभग सैंतीस किलोमीटर दक्षिण पश्चिम में फैला हुआ है। चीन की हासान झील। lochness जैसे विशालकाय विचित्र जीव को देखने का दावा चीन की हानास झील के आसपास बसने वाले लोग भी करते हैं। ये झील चीन के चिनजियांग प्रांत में कई सौ मील के दुर्गम जंगली क्षेत्र में फैली हुई है। उन्नीस सौ अस्सी में हानास झील में कभी कभी दिखने वाले डायनासोर जैसे जीव की खोज में जिंगजियांग यूनिवर्सिटी के टेक्नीशियनों ने एक बड़ा अभियान चलाया था। इस अभियान के अंतर्गत यूनिवर्सिटी के टेक्नीशियनों ने सघन और दुर्गम जंगली क्षेत्र में फैली झील के करीब पाँच सौ मील की यात्रा एक स्टीमर पर तय की थी और कई जगह शक्तिशाली दूरबीनों से लैस उपकरणों को झील की गहराइयों में उतारा था। आखिर झील की गहराइयों में डाली गई दूरबीन की रेंज में वो चीज आ गई जिस चीज की तलाश में चीनी टेक्नीशियन जुटे हुए थे। वो सब एक शौक देने वाला था। उस विशाल जीव का आकार किसी बड़े समुद्री जहाज जितना था। वो विशाल जीव केवल कुछ सेकंड्स के लिए ही झील में डाली गई दूरबीन की रेंज में आ पाया था, फिर तेजी से डुबकी लगाकर अनंत गहराइयों में कहीं गुम हो गया। इस विशाल विचित्र जीव को चीनी टेक्नीशियनों के दल ने पुनः ढूंढने की बहुत कोशिश की, मगर वो कभी नहीं मिला। पोलैंड की जेगरजेनाकी झील।
चीन के बाद अब पोलैंड की जेगरजना की झील में नजर आने वाले विचित्र जीव की बात करते हैं। ये झील राजधानी वार्सा के करीब है और अपने अंदर कई अनेक रहस्य समेटे हुए है। इसमें डायनासोर जैसे जीवों को देखने की बात बहुत लंबे समय से सुनने में आ रही है। चश्मदीदों के अनुसार कुछ बहुत बड़े काले सिर वाले एक विशालकाय जीव के कान किसी गिलहरी जैसे थे। उन्नीस सौ बयासी में तो जेगरनाकी झील में नहाने के लिए उतरे दो छात्रों का बाकायदा इस जीव से आमना सामना भी हो चुका है। छात्रों को ऐसा लगा जैसे अचानक कोई दानव जेगरजना की झील में से बाहर निकल आया हो। काले सिर और गिलहरी जैसे कानों वाले उस विशालकाय जीव की गर्दन की ऊंचाई कम से कम साठ फुट से ज्यादा थी। रूस की लाबिनकौर झील। रूस के खोजी लेखक अनोनोले पानकोव ने लाबिनकौर झील में दिखने वाले जीवों पर लंबी रिसर्च की थी। उनके अनुसार उन्नीस सौ उनसठ के आसपास झील में एक विशाल जीव को देखे जाने की कई घटनाएं सामने आई। वो जीव अपने मुख से किसी बच्चे के रोने जैसी तेज आवाज निकालता था और उसकी गर्दन किसी मीनार सी थी और रंग स्लेटी था। उनके अनुसार यह जीव करोड़ों साल पहले धरती से गायब हो चुके डायनासोरों की ही किसी नस्ल का हो सकता था। कोलकोल झील। कजाकिस्तान के अल्माइटा शहर में मौजूद कोलकोल झील में भी डायनासोर जैसे जीव को दर्जनों बार देखा गया है। झील की गहराई में उतरे गोताखोर उस जीव को भले ही नहीं ढूंढ सके, लेकिन उन्होंने इस पहेली को काफी हद तक सुलझा लिया है कि वो वो आखिरकार कहां गायब हो सकता था। गोताखोर उसके तल में बड़ी दरारों को तलाशने में सफल रहे थे। इनके नीचे ही कहीं अंधेरी दुनिया में ही शायद उस जीव ने अपने छिपने की जगह बना रखी थी। वहां तक पहुंचना काफी मुश्किल था। अमेरिका की झील चैम्पलेन। अमेरिका की रहस्यमयी झील चैम्पलेन में भी एक दैत्य जैसे जीव का घर है। इस विशाल दैत्य जैसे जीव को अमेरिका लोगों ने चैम्प का नाम दे रखा है। इसकी मौजूदगी को लेकर लेखक जोसेफ जारिनाकी ने बाकायदा पुस्तक चैम्प the legend लिखी, जिसमें चैम्प को देखे जाने के लगभग दो सौ मामलों का विवरण दिया गया है।
तो कैसी लगी आज की वीडियो? आशा करता हूं कि आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर वीडियो अच्छी लगी है तो प्लीज एक लाइक, आपका एक प्रेशियस कमेंट और हमारी वीडियो को शेयर जरूर कर दीजिए। और जो लोग नए हैं चैनल पे वो चैनल को सब्सक्राइब भी कर दीजिए। तो इसी के साथ ज्ञान बांटने से बढ़ता है और छुपा के रखने से कम होता है। फिर मैं मिलता हूं आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर, नमस्कार।